मैं एक professional athlete के रूप में ये एक क्रोड डॉलर वाली job करने जा रहा हूँ और मैं आपको बता दू कि कितना फर्क होता है एक astronaut बनकर हर साल दो लाग डॉलर कमाने में ये पागल पन है डाइनसौर की हड्या ढूंद कर हर साल एक लाग डॉलर कमाने में और भी कई jobs के बीच और मैं शुरुआत करूँगा सबसे कम income वाली job से गोल्ड पैनेंग जिसके जरीय हम एक साल में एक डॉलर कमाएंगे लेकिन हम करोड पती बनेंगे शायद तुम्हारे सपनों में बेसिकली गोल्ड पैनल्स इस मेकानिजम में मिट्री डालते हैं फिर इसमें पानी डालकर थोड़ा हिलाने के बाद सारा सोना फिल्टर होकर नीचे जमा हो जाता है लेकिन ये इतना भी आसान नहीं है कि पाच घंटों की महनत के बाद मैं बिलकुल भी अमीर नहीं बन पाया ओ बॉइस मुझे सोना मिला इसकी क्या कीमद होगी करीब तो सेंस यही तो मैं कह रहा था इसे एक साल तक करने के बाद भी आप एक डॉलर ही कमाएंगे लेकिन लकिली हम ऐसी नौकरिया करने जा रहे हैं जिसमें हम एक साल में दस मिलियन डॉलर्स तक कमा पाएंगे चलिए देखते हैं ऐसी नौकरी करना कैसा लगता है जिसमें हर साल एक लाग डॉलर मिलता हो म्यूजियम के लिए डाइनसौर की हड्डिया ढूला और हाँ ये नकली हैं क्योंकि ये सभी मर चुके हैं तो ये उनका ढ़ो में से एक है कहीं सच में डाइनसौर की हड़िया है बिल्कुल मैं यहाँ 17 सालों से हूँ ये अब तद की सबसे बड़ी हड़ी है जिस पर मैंने काम किया है ये रही आपकी थाइबोन यहाँ पर जो करीब 4 फीट लंबी है तुलना के लिए ये रहा वो डाइनसौर और ये रहे 6 काल जो एक के उपर एक खड़े है और मेरे लंबा ही 6 पुट 5 है ये मिनी जैक हैमर्स है बड़े काम के तुम कर सकते हैं इसे बिल्कुल पता नहीं वो क्या कर रहा है इसे कोई आगे नहीं है आप ये सुनकर अजीब लगेगा लेकिन हम इस काम में बहुत बुरे हैं संभल कर पाच घंटे की महनत के बाद भी हमारी प्रोग्रेस ना के बराबर थी लेकिन हमारे इस धीमी गती के बाबजू एक्सपर्ट की मदद से हम आगे बढ़ रहे थे मैंने अपने पूरे करियर में इससे बड़ी हड़ी पर कभी काम नहीं किया और आपने मुझे और काल को इसे चूने दिया हमने गड़बड कर दी तो जॉश इसका वजन कितना होगा करिब करिब नभी से एक्सो दस किलो? नोलन की मॉम इससे दस गुना ज्यादा भाई है अब क्यूकि ये हड़ी इतनी प्राचीन है हमें इसे उठाने से पहले पियो पी से ढखना होगा वरना इसके दो टुकडे भी हो सकते हैं उमीद है उठाते वक्त ये टूटे नहीं वान, तू, तू, त्री जब लगा के श्रीशा बहुत अच्छे आज पहली बार इंसानों ने इस हड़ी को उठाया है वो भी कुछ यूट्यूबर्स ने यकीन नहीं होता ट्रेनिंग की दो लाख डॉलर वाली नौकरी करते हैं और मेरा पहला मिशन था उनके ओफिशल लूनर रोवर को चलाना सीखना एक दिन ये रोवर चांद पर होगी है ना आप चांद पर घुमने के लिए इसी का इस्तिमाल करेंगे ये लोग मुझे चलाने क्यों दे रहा है दर्वाजे खोल दो इसे कैसे चलाते हैं? इस टंडे को आगे धके लो ही? हाँ, धके लो चीमी, हमें मारना मत मुझे डर लग रहा है आते रहो ओ, ये तो गमाल करें अब उसे खुमाओ दायोर? कहीं भी खुमाओ, मुझे फस नहीं पड़ता ओ माई गौड, यहाँ गाडिया है क्या ही सड़क पर चला सकते हैं? यहाँ तो चला ही सकते हैं बहुत मज़ा रहा है तुम टेडा क्यों चला रहे हो? मुझे नहीं पता इसे सीधा कैसे किया जाता है हाला कि मैं इसे ऐसे चला रहा था जैसे मैंने पी रखी हो मैं सब को नासा के लूनर ट्रेनिंग यार्ड तक पहुचा बाया जहां इसकी असली परिक्षा होगी ओ, हम आफ रोड जा रहा है तुम मुझे इसे ड़लान के नीचे उतारने दे रहे हो क्या है इस मशीन के अंदर सीट बेल्ट है यहां पर एक सीट बेल्ट हो जिसका हम इस्तमाल ने करोण इसके पास सीट बेल्ट है लें बखलो, काल, पकलो मुझे लेनन तुम चांद पर सवाइव नहीं कर पाऊगे शायद मैं कर पाऊँगा और उसके बाद नासा ने मुझे अपनी विशाल स्पेस फेसिलिटी दिखाई यकीन नहीं होता ये प्रिथिवी का दूसरा सबसे बड़ा पूल है ऐसा लग रहा था मानूव वहम पर फ्लेक्स कर रहे हो खासकर जब उन्होंने अपना स्पेस सूट दिखाया स्पेस सूट को पहनने के बाद ही तुम एक एस्ट्रोनौट बन जाते हो लेकिन इसमें भी एक दिक्कत थी स्पेस वॉक करने के लिए कि आपको डाइपर पहनना पड़ता है तुम इस सूट में बारा घंटे तक रहते हो वाव इसे पकड़ो तो ये सच मुच एक एडल्ड डाइपर है तू ज़रा सम्हल कर ये स्पेस आटिफाक्ट है ये कई पार मिशन्स में इस्तमाल हुआ है यानि असली आस्ट्रोनॉट्स ने से पहना है हाँ और उन्होंने इसमें सुसु भी किया था क्या आपने इसमें सुसु किया है मैंने इसमें नहीं चीक है तो बताईए अगला मिशन कभ है मैं तुम एक साल बाद फ्री रहोगे मैं समय निकाल लूँगा ओके ओके और मेरी ट्रेनिंग के आखरी स्टेप में मैं एक कमाल की चीज करने जा रहा हूँ उन्होंने मुझे चांद को छूने का परमिशन दिया मैं थोड़ा दम लगाकर खीचूँ क्यूंकि इसका वज़न 4,000 किलोग्राम है यह 4,000 किलोग्राम का है वाव यह कमाल बूरी दुनिया में इससे बड़ा मून रॉप कलेक्शन कहीं भी नहीं है यकीन नहीं होता वो हमें यह करने दे रहा है तुम जानते हो ना हम बस एक YouTube चैनल है हाँ यह किसी जमाने में चांद पर हुआ करते थे क्या मैं Genesis Rock को छू सकता हूँ बिलकुल नहीं कल हमने एक Dinosaur का fossil खो जा था इसलिए मैं इसमें expert हूँ क्या आप छू सकता हूँ यह तो कमाल है तो इस ट्यूब में चांद की मिट्टी रखी गई है और इसे अब तक खोला नहीं गया है और अगर यह सच है तो हो सकता है उसमें एक alien भी हो हाँ वह पहला होगा और यह जानने के बाद की aliens सच में होते हैं हम अपनी अगली नौकरी के लिए स्टाटसफियर की ओर गए जहां काल और नोलन ने प्लेन उड़ाया मैंने पहले कभी प्लेन ने उड़ाया हमें पता नहीं क्या कर रहे है प्लाइट ट्रेंग के पहले दिन पर आपका स्वागत है मैं मजाक नहीं कर रहा बॉइस को एक असली प्लेन उड़ाने के पहले बस एक बार इस फ्लाइट सिमुलेटर में प्लेन को लैंड करवाना होगा और नगातार एक के बादे नोलन की क्रैश लैंडिंग के पाद तुमने प्लेन को क्रैश कर दिया उसने सक्सेसफ़ली लैंडिंग कर ही ले जिसके बाद पता नहीं क्यों उसे इस प्लेन को चलाने के लिए चाबिया दी गए यो मुझे डर लग रहा है अगर तुम यह नहीं कर सकते नोलन तो प्लीज भगवान के लिए इने बता दे रहा मैं प्लेन उड़ाने माना हूँ ठीक है क्या तुम तयार हो मैं तो बच्पल से ही तयार हूँ फुल थ्रॉडल अप्रोच एंग सिक्स्टी थोड़ी डगमगाट है लेकिन आप लीवर को पीछे कीछे हम टेक आफ कर रहे हैं बहुत अच्छे तुम्हारी सिंदेगी मेरे हाथों मैं तो सच में इस पूरे प्लेन को अखेला उड़ा रहा है हाँ मैंने तो चुआ भी नहीं है तरविलेंस की वज़े से कभी ग्राश नहीं होता है ना तरसल अब देखो मैं ताइम अड़ने वाल करो मैं कुल गया हां अकसर लोगों पो यही सब याद रखने में दिक्कत होती है ठीक है हम नीचे जा रहे हैं तुम कहीं हमें उपर ना पहुंचा दो सिमिलेटर पे हर बार फ्लीट मेरे से यहीं पर क्रेश होता है हम यहीं लैंड करेंगे इस रण्वे के ऊपर ओमाइग हम कुछ ज्यादा ही नीचे है नहीं इसके ना को बिल्कुल बीचो बीच रखना ओमाइग वाराम से अपना हाथ ठोटल पर रखो यह वर पीचे कीचने से पहले थोड़ा इंतजार करना लंबी सास लो बहुत अच्छे मैं हैरान हो गया जब मुझे पता चला कि आप हर साल दस लाख डॉलर कमा सकते हैं हैंड मॉडलिंग में लेकिन सिर्फ तभी जब आप दुनिया के सबसे महेंगे हैंड मॉडल्स में से एक हो यह लोगों को अपने हाथों के तस्वीरे लेने की परमिशन देकर एक डॉक्ट दॉलर का इंशॉरंस भी कराया है मैं आपको काम करते हुए देखना जाता हूं सबसे पहले इन्होंने हमारे हाथों की जांच कि मुझे पता निए था कि आज वो दिन होगा जब मुझे नई इन से कृटीज मिलेंगी ऑके तो सबसे पहले तुम्हें अपने नाखून साफ क नहीं पता क्या मेरी उंगलियों का स्ट्रक्चर अच्छा है हां बनावट अच्छी है लेकिन आखुलों के बीच गंदगी है लेकिन वो सब ठीक हो सकता है हमारे हाथों पर अभी काफी काम करना था तो हमने उन्हें शूट के लिए तयार किया जो कि मेरे और काल के लिए आ प्रमोट करने के लिए मुझे डर लग रहा है लेकिन कोई टेंशन नहीं ठीक है मलब घड़ी तो अच्छी लग रही है मुझे पहले लगा कि यह आसान होगा लेकिन हम इस काम में बहुत ज्यादा बुरे थे ऐसा लग रहा है जसी यह वाच एक साप ने पहनी है यह तो बह कि हाथ ने चाहिए अराम से काल अराम से अपने दूसरे हाथ को यहालोगा इसका सर पका हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाला कि हमारे फोटो अच्छे नहीं थे उन्हें देश भर के बिलबोर्ड पर दिखाया गया और अब वक्ता आगया है वो काम करने का जिसे करके हम एक साल म एक असली कॉंट्राक्ट साइन कर रहा हूं इसमें लिखा है कि हम शायद पैसे नहीं देंगे लेकिन कम से कम अमाउंट तो सही है नहीं बस अमाउंट पर फोकस करो अब यह ओफिशल है कॉंग्रेशल प्लेयर तो अगले 48 घंटों के लिए मैं एक उफिशल प्लेयर हाँ त पिर एक लूजर यह लोग एक एक एनेफिल प्लेयर के ऊपर बहुत ज्यादा चला करता है इसे वहां सेट करो जहां तो मेरे टीम का सबसे ताकद और क्लेयर सेट करता है पता नहीं में एक भी कर पाऊंगा यह यह एसे बाला रप्स करता है ना मुमकिन वो कोई आम इंसान पाऊंगा नहीं लेना चाहूंगा अगा इन अफल इन अमुश्किल क्यों है यह वरक आउट बाखी प्लेयर्स के तुलना में कैसा था बहुत बुरा उमीद है चक्कर आना बंद हो जाए घबराऊ आदध पड़ जाए उसके बाद में अपनी ट्रेनिंग के लिए टैंपा बेकिब बके नियस ट्रेनिंग फसिलिटी में पहुचा जहां में मिल अपने कोच से बढ़िया और बाकी टीमीट से तुम्हारे वाले पर ज्यादा पैसे लेकिन इसमें लिखा है कि ये कॉंट्राक्ट सर्फ दो दिन का है उसके बाद ही कैंसल हो जाए तुम्हारे तुम्ह कॉर्टर बैक बनता हूं और क्यूंकि मैं पहले कभी कॉर्टर बैक भी नहीं बना था और हाइक मैंने पूरी ताकत लगा कर बॉल को भेका बड़िया टच्टाउं और मैं आपको बता दू कि ये वही टीम है जिसके साथ टॉम ब्रीडी ने सूपर बोल चीता था तो मैंने क्या सुचा उन्हें सप्राइज दिया जाए अब आगे तो मुझे बॉल लगने वाली थी कैसे हो मेरे दोस्त कैसे हो तुम सब लोग यहां मेरा एक दोस्त है जो आपके सिर्फ हाइ कहने पर खुशी से नाइज करो तुम मेरे शाल नहीं कर सकते हो और उसके बाद हमारी प् को लेकर कुछ सवाल थे तो बच ने मेरे लिए एक प्रेस कॉंफरेंच बुलाई कल बहुत ही बड़ा दिन है तो कोई बेतु के सवाल मत पूछना हो कै क्या यह एक पुबिसिटी स्टन्ट है आप यहां पर क्यों है सिर्फ बेस्ट वीडियो बनाने के लिए हाँ यह यह ए इसलिए नाप रहे थे ताकि मेरा कस्टम गियर और युनिफॉर्म बिल्कुल सही फिट हो यह सच में बहुत ही अच्छा लग रहा है और युनिफॉर्म बन माने के बाद ऑफिशल गेंडे आ ही गया मुझे अब भी ने पता कि वो मुझे ऐसा क्यों करने दे रहे है बट है तुम हैरान हो कि उन्हेंने मुझे टीम में ले लिया यह मेरा साइंट किया गया पहला फुटबॉल है जी में अभी किसी भी वक्त बहार आता ही होगा तुम सौ पॉइंट से लीड करोगे तो शायद मुझे खेलने मिलेगा मुझ पर हैसान करो और स्कोर बोर तोड़ दो ज कि हट्डियां टूट जाएंगी यह सब कैसे हो गया यह तो सबने जैसा है यह कि किता कमो और क्योंकि यह मेरी जिंदेगी का सबसे पहला और आखरी एन एफल गेम है टीम ने मुझे एंट्री पर सबसे आगे रहने दिया तो बगोई निट कर दो जिनी यह हमारा दोस्त है अजय को चलना दे हैं यह तुम्हारी जिंदिगी का सबसे बेस दिन है यह यह निखल रहे हैं इपने निराशनी करूंगा उसकता है मुझे खेलने का मौकाना मिल अमेरिका आमेरिका अधिशल एनेफल प्लेयर बनाने की लिए मैं बखेनियर्स का शुक्र गुजार हूं और अ कि अगर वो मुझे टैकल करते तो मेरा मरना तो तैथा मुझे लगा सब खत्म हो गया है लेकिन फिर फैलकन्स ने ये ट्वीट किया मिस्ट बीस के नेक्स चैलेंज के लिए गोल मारो और गेम जीतो